खरगोश और कछुआ की कहानी एक गाँव में एक खरगोश और एक कछुआ रहते थे। वे दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त थे। वे हर दिन एक साथ खेलते और वक्त बिताते थे। एक दिन वे दोनों बात कर रहे थे कि कौन ज्यादा तेज दौड़ सकता है। खरगोश अपनी तेज दौड़ और चाल से गर्वित था, वहीं कछुआ धीरे और स्थिर चाल चलता था। खरगोश ने कछुआ से कहा, मैं तो तुम्हें कहीं भी पीछे छोड़ दूँगा। मेरी तेज दौड़ को कोई भी नहीं हरा सकता। कछुआ ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, ठीक है, फिर कल हम एक दौड़ में मिलेंगे और देखेंगे कि कौन जीतता है। अगले दिन सभी गाँव वाले आ गए दौड़ देखने के लिए। दौड़ शुरू हुआ और खरगोश तेजी से दौड़ने लगा। वह बहुत आगे था और विश्वास बढ़ा रहा था कि वह जीत रहा है, लेकिन बीच में ही वह एक बड़ी पत्थर से टकरा गया और गिर पड़ा। उसकी चोट बहुत गहरी थी और वह दौड़ने में सक्षम नहीं था। वहाँ तक कछुआ धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। उसने खरगोश को देखा और उसके पास गया। कछुआ ने खरगोश से कहा, देखा, तुम्हारी तेज दौड़ और चाल ने तुम्हें बहुत आगे ले जाने की कोशिश की, लेकिन अंत में स्थिरता और सही समय पर चलने की जरूरत होती है। खरगोश ने गर्व से कहा, तुमने तो मुझसे दौड़ ही नहीं लगाया। कछुआ ने हँसते हुए कहा, मेरी तेज दौड़ की जरूरत नहीं थी, क्योंकि मुझे यह मालूम था कि वह पत्थर में टकराने से तुम गिरोगे। खरगोश ने अपनी गलती समझी और कहा, तुम सही कह रहे हो। मैंने अपनी तेजी में इतना विश्वास किया कि मैंने खुद को अनधिकृत ठहरा दिया। वे दोस्त फिर से मिले और गाँव में दौड़ का आनंद लिया। पर इस बार खरगोश ने भी ध्यान रखा कि सही समय पर और सही तरीके से दौड़ लगाए। सीखने का संदेश। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि जिंदगी में सफलता पाने के लिए तेज और सही नहीं, बल्कि सही समय पर सही निर्णय लेना महत्वपूर्ण होता है।